जय जय श्री राधे। पापमोचनी एकादशी महात्म्य। चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को पापमोचनी एकादशी के रूप में मनाया जाता है। इस दिन शंख, चक्र, गदा और कमल धारण करने वाले सृष्टि के पालनहार भगवान श्री हरि विष्णु के चतुर्भुज रूप की पूजा की जाती है। मनुष्य से जाने अनजाने में हुए पापों से मुक्ति और अपने सभी कामनाओं की सिद्धि के लिए इस व्रत के विधान को बताया गया है। एक बार धर्मराज युधिष्ठिर जी ने भगवान श्री कृष्ण से पूछा कि हे केशव, चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी का क्या नाम है और इस व्रत को करने से क्या लाभ होता है? तब भगवान श्री कृष्ण बोले कि हे धर्मपुत्र, चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम पापमोचनी है अथवा इसे पापों को भस्म करने वाली भी कहा जाता है। इसका महात्म्य एक दिन लोमस ऋषि से राजा मानधाता ने पूछा था। तब लोमस ऋषि ने बताया कि एक चित्ररथ नाम का सुंदर वन था, जो देवराज इंद्र का क्रीड़ा स्थल भी था। उस वन में एक मेधावी मुनि तपस्या किया करते थे। मेधावी मुनि भगवान शिव के परम भक्त थे। कई अप्सराओं ने मेधावी मुनि की तपस्या को भंग करने का प्रयास किया, किंतु वे सभी विफल रही। तभी एक मंजूघोषा नाम की अप्सरा ने मुनि की तपस्या को भंग करने का निश्चय कर लिया और वहीं पास में अपनी कुटिया बनाकर रहने लगी। वह रोज नए नए प्रयास करती। एक दिन उस अप्सरा ने मुनि के मन को हर लिया और मेधावी मुनि भगवान शिव का ध्यान करना भूल गए। मेधावी मुनि उस अप्सरा के साथ रहने लगे और ऐसे ही रास विलास करते करते मुनि को सत्तावन वर्ष व्यतीत हो गए। एक दिन मंजूघोषा नाम की उस अप्सरा ने स्वर्ग जाने की आज्ञा मांगी। तब मुनि बोले, आज पहला दिन ही तो है, कल चली जाना। अप्सरा ने पंचांग खोलकर दिखाया तो मुनि को ज्ञात हुआ कि इस हत्यारिणी ने तो मेरी तपस्या को भंग कर दिया। मुनि क्रोधित हो गए और उन्होंने उसे पिशाचनी बनने का श्राप दे दिया। अप्सरा बोली, मेरा उद्धार कैसे होगा? मुनि बोले, पापमोचनी एकादशी के प्रभाव से तुम्हें फिर दिव्य शरीर मिलेगा। ऐसा कहकर मुनि अपने पिता च्यवन ऋषि के पास चले गए।
और उनसे अपने पाप से मुक्ति पाने का उपाय पूछा। तब पिता ने भी उन्हें पाप मोचनी एकादशी का व्रत करने को कहा। पिता की आज्ञा पाकर मेधावी ऋषि ने विधि पूर्वक इस व्रत को किया, जिससे उनके सब पाप नष्ट हो गए। उधर मंजू घोषा भी इस व्रत के प्रभाव से पिशाच योनि से मुक्ति पाकर दिव्य रूप धारण करके स्वर्गलोक को चली गई। लोमस ऋषि बोले कि हे राजन, पाप मोचनी एकादशी के व्रत को करने से सब पाप नष्ट हो जाते हैं। इस कथा को सुनने तथा पढ़ने से एक हजार गोदान का फल मिलता है और इस व्रत को करने से ब्रह्म हत्या आदि जैसे पापों को भी नष्ट किया जा सकता है और अंत में स्वर्ग की प्राप्ति होती है। बोलिए वृंदावन बिहारी लाल की जय।